हेलो नमस्कार दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे ने वलोग में तो दोस्तों अभी फिलाल हमें दनियावा में और रात में यहीं पे सोई हुए थे पिछले वलोग में देखे थे और इसे तबीयत अभी ठीक नहीं हो रहा है सर्दी चुखाम बुखार यह होटल है यह पर हर तरीके वहांतर दूर ही फोर्ट influx खाने के लिए लिए इसका विलोग आपको झाल के मेरीnar देखने को तो नहीं हो सब दिख सब यहां सब पर होता है तो आपर मचलि कि आप लग गया इतना भीढ़ है यहां पर मचली करने के लिए गजब का सूरा मखली मिल जा रहा है जो मखली आप खाना करते हैं आठ लगा अधर देखर देखिये फीछ यह जिंगा हो गया यह चोटा मश्री इसमें है यह गरम-गरम खाने में बहुत मज़ा आता है कि देखे लिए खाते हैं तो चलिए देखिए सुभा से यहां पर गारी लगी हुई थी हम तो मचली खा लिए अब गारी को साफ करके लिख लेंगे यहां से पूरा गंदा हुए तो चलिए फाइनाली जो है हम लोगों का सूट किलियर हुआ मचली खाए यहां पर बहुत मजाया खाने में भीड इस लेवल का था जारों लोग यहां पर खाने के लिए आ रहे हैं यहीं दनियामा देखिए सिंगल रोड है और इसमें जाम बहुत जाजा लगता है तो यहां छोटा सा स्टेशन था इधर बस स्टेशन के टिकट पाउंटर के सामने ही था प्रेम सागर होटल आपको थोड़ा सा सोट दिखाते हैं किस लेवल का यहां पर भीड है देख रहे हैं पूरा के पूरा लोग यहां पर भड़े पड़े रहते हैं मचली खाने के लिए और हर यहां भी पहां से निकले जखेंगे जो मसलि आपको कहीं नहीं मिलता होगा होगा मचली आपको यहां पर खाने को मिलेगा अभी निकले है गर पे तो सही रहेगा रिष्ट करके फिर बाहर हम लोग निकलेंगे तब ही अठ्टिक कर लेंगे दवाई अच्छे से खा लेंगे कि आप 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 है फेनाली सो किलो मेटर गारी चलाने के बाद देखें फर्स्ट टाइम अम जाम में फशे वो भी लंबा जाम लगा हुआ है लगभाग आधा किलो मीटर पहले से ही आगे है सिमडिया पूल पूल है टुटा हुआ सिंगल से सभी को निकालता देखें पीछे भी है आदमी खड़ाओ और अभी तो जाम लगते जाएगा जब तक उधर का गाड़ी किलियर होगा तब फिर इधर का गारी निकालेगा चलिए उस साइड जाके अच्छे से रुकते हैं उ और 100 किलिमेटर गाड़ी लगभग चला है तो 100 किलिमेटर से ज्यादा चला है रेस्ट कहीं भी नहीं किया अभी तर देखें उसी पूल के उपर अभी जा रहा है ट्रेन नीचे ट्रेन चलती है उपर से हम लोग जाते हैं कार बाइक जो भी होता ये सभी उधर भी लंबा ज जाम होगा इतना सारा गारी अभी आ रहा है जब जितना देर में रुके है उतना देर में लग 20 से 25 गारी निकल चुका है तो लगभग अच्छा जाम होगा उस साइड़ भी जाम आगे का खुला और पीछे देखे कितना बड़ा जाम है बहुत दूर तक पिछे लग गया होगा क्यूंकि पांच मिनट में कम दीस इस गारी पिछे जाब हो गया था तो चलिए अब चलते हैं तो यह देखे आगे यही है सिंगल रोड यहां पर एक साइड से ही लोग जा सकता है यानि कोई भी गारी जा सकता है उधर काम चलड़ा है तूटा फूल टूट गया इधर पूल का काम चल रहा है और इस बीच में जो बंध है जब वो फूल चालू हो जाएगा भैंकर वाला फोर लाइन का पूल बंद रहा है तो उस पे हम लोग चलिए और ज़र दे के काम चल रहा है इस पूल का भी काम चल रहा है लेकिन छोटे गारी के लिए जब तक वो चालू नहीं होता है तब तक इससे जा सकते हैं अभी तो इस पूल को चालू हने में लगभूक दो साल और लगे गल जैसे काम चल रहा है जिसी साब से दिख रहा है तो चले देखी इधर से जो गाड़ी आ रही थी यहां सब को रोक दिया गया है अब यहां से जाम लगना शुरू हो हो गया होगा बहुत दूर तक जाम होगा इधर अभी दिखाते हैं आपको आगे कहां तक यह जाम है अभी पूल आधा बचा हुआ है 300 से 400 मीटर तक कि अधर के बीच में आके गुषा दिया है इसे में जाम लग जाता है लंबा तो नीचे देखिए काम चला रह वहां पर आदमी है कितना छोटा छोटा लग रहा है हम लोग दो पड़ है क्या बहुत चोटा चोटा हैं से दिख रहा है तो चलिए देखिए पूल से हम लोग इसे उतरने वाले हैं और जाम पूरा पूल पे जाम था और इधर देखिए कितना बड़ा यहां तक ज्यादा टेम हुआ नहीं है और इसे यह फेमास जगह है बिहार का यह बेगु सराइसाइड का सिमडिया यहां पे गंगा नदिये सिमडिया लोग यहां पे नहाने के लिए पूजा करने के लिए भी आते हैं और कौनी सुद्ध काम होता है तो वह यहां पे करने के लिए आते हैं इस अधर देखी के इतने वे गारी जलगी हो यह समें, इस यह मूंडन के लिए हुगा या कोई सुद्ध काम के लिए होगा या कोई मड़ गया होगा तो इस проект एक ये बहुत फेमस है वेवुशाई शीमडिया गारी को पर देखे यह संबुन्दन कर जा रहे हैं ट्रक पर देख रहे हैं किस तरीके से बठे हुए रिक्स से इस गारी पर कितना रिक्स में सब बठे हुग है तो जाली फुले स्पीट में सब चला रहा है और यहां देखें कितना में चल रहे हैं तो ट्रक में तो सौकर रहता नहीं है पूरा स्पीट लगता है वह वो खतरनाक खतरनाक लोग है हमारे भीहार में भाई साब फिर से जाम लग चुका है ओ माइग गॉड यह देखी यहां पर तो से लिए लगभग 130-140 किलोमीटर गारी चलाने के बाद आब गारी बहुत चलाया जब से गारी पर बर्ठे चलाते हुए यह आपय आगे यह देखिए हमारे डिस्टिक का वीव हम तो इसे बेगुसराय डिस्टिक से ही हैं तो बेगुसराय पहुंचने वाले हम लोग तो यहां का यह सीम जोन बहुत मुश्ट है तो चलते हैं फैनली घर और यह देखिए रास्ता कितने बढ़िया अभी तो और नोर्मल जा सकते हैं सब्सक्राइब कर देखिए अस्टिक मीट भी दिया हुआ है कि अस्चिनबे ठेक है इस रोड में अराम से जा सकते हैं